मूवी की शुरुआत Enola Holmes से होती है, जो पुलिस से बचते हुए भागती नजर आती है। फिर जब वो एक डेड एंड पे पहुंचती है तो हमें ये समझाने के लिए कि वो इस मुश्किल में कैसे फंसी, सीन्स को थोड़ा पीछे ले जाती है, जहां हम देखते हैं कि लास्ट पार्ट में बरी का केस सॉल्व करने के बाद इनोला में बहुत कॉन्फिडेंस आया, जिस पर उसने अपनी डिटेक्टिव एजेंसी खोल ली। पर कुछ ही टाइम में उसका सारा कॉन्फिडेंस धरा का धरा रह गया जब उसे कोई केस ना मिला, क्योंकि लोग उसके पास या तो शर्लॉक से मिलने आते थे या इतनी छोटी उम्र की ऊपर से एक लड़की को देख वो केस देने से साफ इनकार कर देते थे। आखिर जब इनोला ने एजेंसी बंद करने का फैसला किया तो एक छोटी बच्ची बेस अपनी बहन सारा के मिसिंग होने का केस लिए इनोला के पास पहुंचती है, जिस पर इनोला काफी एक्साइटेड हो जाती है और बेस की मदद के लिए तैयार हो जाती है। वो बेस के साथ सबूत ढूंढने उसके घर पहुंचती है तो उसे पता चलता है कि वो दोनों सगी बहनें तो नहीं हैं, पर दोनों में सगों से भी ज्यादा प्यार है। उनके हालात बहुत खराब थे और वो एक मैच बनाने वाली फैक्ट्री में काम करती हैं। इनोला को पता चलता है कि सारा के गायब होने से पहले उसकी अपनी मैनेजर से बहस हुई थी, क्योंकि सारा ने कुछ चुराया है। बेस सारा की डिस्क्रिप्शन देते हुए इनोला को बताती है कि उसके रेड हेयर और ग्रीन आईज हैं, साथ ही साथ वो बहुत खूबसूरत भी है। तभी वहाँ सारा की दोस्त मई आ जाती है, जो इनोला को फौरन वहाँ से जाने को कहती है, क्योंकि उसके हिसाब से इनोला जैसी अमीर लोग उन गरीबों की कभी मदद नहीं करेंगे। पर इनोला उसकी बातों को अनसुना करते हुए बेस के साथ फैक्ट्री पहुंचती है, जहां उसे पता चलता है कि वहां काम करने वाली लड़कियां पिछले दो साल से एक टाइफस नामी बीमारी के हाथों मारी जा रही हैं। फिर अपना दिमाग लगाते हुए सबको चकमा देती वो वहां के मेन ऑफिस में घुस जाती है और उसे लॉकर में रजिस्टर के अंदर एक रेड हेयर मिलता है, यानी सारा वहां आई थी और उसने कुछ छुपाया है। फिर वो साथ वाले ऑफिस में इस फैक्ट्री के हेड्स के बीच हो रही मीटिंग की बातें सुनती है, जिससे उसे अंदाजा होता है कि फैक्ट्री में कुछ गड़बड़ चल रही है, पर क्या वही एनोला ने पता लगाना है। वहां से निकल के इनोला को बेस से पता चलता है कि सारा उस ऑफिस तक मे की मदद से पहुंची थी, तो वो मे का पीछा करने लगती है, क्योंकि उसे शुरू से ही मे पे शक था। ऐसा करते वो एक डांस क्लब में पहुंचती है, जहां उसे मे से तो कुछ पता नहीं चलता, उल्टा मे फिर से उसे डराते हुए इस सबसे दूर रहने को कहती है। पर सारा की डेस्क में उसे एक छुपा हुआ लेटर मिलता है और उसे पता चलता है कि सारा किसी से प्यार करती थी। वहाँ से निकल के उसे उस लेटर में तो लिखा कुछ समझ नहीं आता, पर उसे फील होता है कि जैसे कोई उसका पीछा कर रहा है, पर मुड़ने पर उसे वहाँ कोई नजर नहीं आता, जिस पर डर के वो वहाँ से भागती है। तो सामने उसे उसका भाई शर्लॉक नशे की हालत में नजर आता है, जिसे उसके घर पहुँचने पर एनोला को पता चलता है कि शर्लॉक की ये हालत एक मुश्किल केस की वजह से है, जो वो बहुत कोशिश के बाद भी सॉल्व नहीं कर पा रहा।
सुबह होने पर शर्लॉक एनोला पे उसकी चीजें हिलाने पर गुस्सा होता नजर आता है, जहां एनोला उसे समझाने की कोशिश करती है कि वो अपने केस की वजह से इतना परेशान ना हो, पर उल्टा शर्लॉक उसकी हालत और हाथ देख समझ जाता है कि वो मैच फैक्ट्री गई थी, जिस पर शर्लॉक उसे समझाता है कि वो खुद को प्रूव करने के चक्कर में किसी मुश्किल में ना पड़ जाए, पर एनोला उसकी सुनने के बजाय उल्टा गुस्सा हुई वहाँ से निकल जाती है। वो उसी पार्क में पहुँचती है जहाँ से हर रोज बरी गुजरता है। अब जिनको नहीं पता तो मैं बताती चलूं कि बरी एक लॉर्ड है और Enola Holmes के लास्ट पार्ट में एनोला ने इसी का केस सॉल्व किया था। दोनों के दिलों में एक दूसरे के लिए सॉफ्ट कॉर्नर तो है, पर अभी उन दोनों के लिए ये समझना मुश्किल हो रहा था, जिस पर बरी ज्यादा बात किए बगैर वहां से चला जाता है। पर उनकी उस छोटी सी कन्वर्सेशन में एनोला को अपनी केस का एक हिंट मिल जाता है। वो सारा के लव लेटर को फिर से पढ़ती है और उसमें उसे एक जगह का एड्रेस मिलता है जहां जाने पर उसका मसला हल नहीं होता, उल्टा मजीद बढ़ जाता है, क्योंकि वहां उसे मैं जख्मी हालत में मौत के करीब मिली थी, जो मरने से पहले उसे एक और लेटर देती है। पर इससे पहले एनोला कुछ कर पाती पुलिस वहां पहुंच जाती है। पुलिस का हेड ग्रेल एनोला के हाथ पे खून देख उसे ही मर्डरर समझता है और उसे में से मिले सबूत मांगता है, जिसे देने से इनकार करती एनोला पुलिस वालों को जख्मी करती वहां से भाग निकलती है। और यही वो सीन है जो हमें मूवी के स्टार्ट में दिखाया गया था। पर उस डेड एंड पे पहुंच के एनोला हार नहीं मानती, बल्कि बिल्डिंग के ऊपर चढ़ना शुरू हो जाती है और आखिर पुलिस वालों से तो बच निकलती है, पर छत से लटक जाती है। सीन शर्लॉक पे शिफ्ट होते हैं, जिसके घर पुलिस वाला एनोला को ढूंढता पहुंच जाता है। वहां उसे एनोला तो नहीं मिलती, पर उनकी बातों से हमें पता चलता है कि शर्लॉक गवर्नमेंट में हो रही भारी करप्शन के केस पे काम कर रहा है। पुलिस वाले के जाने के बाद हम पे रिवील होता है कि एनोला वहीं शर्लॉक के घर पे छुपी थी, जो छत से एक विंडो के पास जा गिरती है और उस घर में रहने वाले लड़के के साथ कपड़े बदल के सही सलामत शर्लॉक के पास पहुंच जाती है, जहां शर्लॉक एनोला की जिद के आगे हार मानते हुए उसे अपने केस के बारे में बताता है, जो सॉल्व करना उसके लिए बहुत मुश्किल हुआ था। उसे बस इतना पता है कि कोई गवर्नमेंट की बहुत भारी भारी अमाउंट अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर रहा है, पर जब भी शर्लॉक उस तक पहुंचने की कोशिश करता है, वो इंसान अपना प्लान बदल लेता है, ऐसे जैसे उसे पता है कि शर्लॉक उसके पीछे है। अब पीछे ट्रेजर ऑफिस से कुछ डॉक्यूमेंट्स चोरी हुए तो इस केस से लिंक्ड हैं, पर कोई शर्लॉक को उनके बारे में नहीं बता रहा, क्योंकि उनके हिसाब से वो बहुत पर्सनल है। ये सब जानने के बाद एनोला शर्लॉक को अपने केस की सारी डिटेल्स और इस मर्डर केस में फंसने की वजह बताती है और एनोला को पता चलता है कि ग्रेल की शर्लॉक के साथ हिस्ट्री रह चुकी है। अब वो शर्लॉक के साथ अपने बदले का गुस्सा एनोला पे निकाल रहा है, जिस पर उसके लिए परेशान शर्लॉक उसे वहीं रुकने का बोल के उस मर्डर वाली जगह को चेक करने पहुंचता है। वहां शर्लॉक अपने सबूत जमा करना शुरू हो जाता है।
यहाँ एनोला उसकी इंस्ट्रक्शंस को साइड पे रखते हुए मजीद इन्वेस्टिगेट करने लगती है। तभी सारे क्लूज को साथ जमा करते हुए उसे एहसास होता है कि ये सब करने वाला मैच फैक्ट्री के ओनर का बेटा विलियम है, जिसने एक बॉल पार्टी रखी है। अब विलियम पे नजर रखने के लिए एनोला पार्टी में पहुंचती है, जहां उसे पता चलता है कि ट्रेजर ऑफिस का हेड और विलियम के डैड साथ मिलके मैच फैक्ट्री चला रहे हैं और दो साल में ही इन्होंने बहुत तरक्की की है। मौका देख के एनोला विलियम से बात करने जाती है, पर जैसा कि उसे उस टाइम के रूल्स और लेडीज की तरह एक्ट करना कुछ भी नहीं आता था, वो विलियम को इम्प्रेस ना कर पाने की वजह से मायूस हुई वहाँ से निकल जाती है। फिर वो डांस के बहाने विलियम के पास जा सकती थी, पर उसे डांस भी नहीं आता था। तभी उसके पास ट्रेजर ऑफिसर की सेक्रेटरी आती है, जो एनोला को विलियम को इम्प्रेस करने के तरीके बताती है। फिर एनोला की नजर बरी पे पड़ती है और उसे वॉशरूम में ले जाके एनोला डांस सिखाने का बोलती है। बरी को कुछ समझ तो नहीं आता, पर वो एनोला को ना भी नहीं कर सकता था, इसीलिए वहीं डांस सिखाना शुरू हो जाता है, जो एनोला बहुत जल्दी सीख भी जाती है, जिसके बाद वो उसे पार्टी के रूल्स बताता वहाँ से निकल जाता है। एनोला जब विलियम के पास पहुँचती है तो वहाँ से सिसिली नामी लड़की को निकलता देखती है, पर इस बात को इग्नोर करती वो विलियम को डांस के लिए मनाती अपने डांस कार्ड पे उससे उसका नाम लिखवाती है, जिसकी हैंड राइटिंग लेटर की राइटिंग से मैच कर रही थी। ये देख उसका शक यकीन में बदल जाता है। फिर एनोला बरी को ऐसे लड़कियों से फ्री होता देख जेलस होने लगती है। तभी सिसिली उसके पास आ जाती है, जो एनोला को जेलस होता देख समझ जाती है कि वो बरी को पसंद करती है, पर एनोला इस बात से साफ इनकार करती सिसिली को बरी के पास भेज देती है। फिर जब वो विलियम के साथ डांस करती है तो विलियम उसे बताता है कि इस सब के पीछे कोई और है। अगर एनोला उस तक पहुंचना चाहती है तो उससे अकेले में बारह बजे मिले, क्योंकि यहाँ इनका बात करना सेफ नहीं। वहाँ शर्लॉक एनोला की मदद करता करता आहिस्ता आहिस्ता अपने केस को सॉल्व करने के करीब हो जाता है। सीन्स वापस एनोला पे शिफ्ट होते हैं, जो विलियम का वेट कर रही थी। तभी वहाँ बरी आ जाता है, जो एनोला के लिए बहुत परेशान था, पर एनोला उसकी फिक्र और प्यार देखने के बजाय उसे विलियम के आने से पहले वहाँ से जाने को कहती है। तभी विलियम भी वहाँ पहुँच जाता है, पर इससे पहले वहाँ कोई बात होती पुलिस में के मर्डर केस में एनोला को आके अरेस्ट कर लेते हैं। पर जाने से पहले एनोला अपने सबूत बरी के पास छोड़ जाती है। ग्रेल एनोला से इन्वेस्टिगेशन करते हुए सारा के बारे में जानने की कोशिश करता है, पर एनोला का तो खुद अभी कुछ नहीं पता था, इसलिए ग्रेल उसे इस मसले से दूर रहने की वार्निंग देता वहाँ से निकल जाता है। बाहर आने पर शर्लॉक जो एनोला को जेल से निकलवाने वहाँ पहुँचा था, उसकी ग्रेल से बीमारी हो जाती है, जो शर्लॉक को बताता है कि वेपन पे एनोला के फिंगरप्रिंट्स हैं, जबकि एनोला ने खुद शर्लॉक को बताया था उसने वेपन को हाथ नहीं लगाया। ये देख शर्लॉक मजीद बहस किए बगैर वहाँ से निकल जाता है। अब जबकि वो समझ चुका था कि उसकी बहन खतरे में है तो वो अपने ईगो को साइड पे रखते हुए अपनी मॉम की दोस्त के पास एनोला को बचाने के लिए मदद मांगने जाता है। एनोला की मॉम और उनकी फ्रेंड जेल में घुसते हुए एनोला को वहाँ से निकालने में तो कामयाब हो जाते हैं, पर पुलिस उनके पीछे पड़ जाती है। अब एक तरफ एनोला की मॉम पुलिस से लड़ रही थी और दूसरी तरफ एनोला को उस केस की डिटेल्स जान के आइडियाज देने में लगी हुई थी। ऐसा ही करते हुए ये तीनों पुलिस से तो बच निकलते हैं, पर ग्रेल इनकी जान नहीं छोड़ता और आखिर इन्हें काबू करने में कामयाब हो जाता है। जहां उसे लगता है कि उसकी जीत हो गई, वहीं ये लेडीज अपनी ताकत दिखाते हुए इन मर्दों को अच्छा सबक सिखाती वहां से भाग निकलती हैं। जिसके बाद इनोला की मॉम उसे समझाती हैं कि अकेला लड़ना हमेशा जरूरी नहीं है, अगर वो दोस्त बना लेंगे तो उसके लिए जंग लड़ना और आसान हो जाएगा। एनोला वहां से सीधा बेस के पास पहुंचती है क्योंकि वो उसकी सेफ्टी के लिए परेशान थी, पर उसके घर जाके एनोला को सब चीजें अच्छे से चेक करने पे एहसास होता है कि मैच फैक्ट्री में मैचेस का कलर रेड से वाइट दो साल पहले हुआ और इन्हीं दो सालों में लड़कियों की बीमारी की वजह से मौत हो रही है। यानी उन लोगों ने अमीर होने के लिए सस्ती क्वालिटी की चीजें इस्तेमाल करना शुरू कर दी, जिसकी वजह से लड़कियों की मौत होने लगी और इस बात का अंदाजा सारा और मे को हो गया था, इसीलिए वो लोग इनके पीछे हैं। ये सब जान के एनोला अपनी मदर की एडवाइस को फॉलो करते हुए सीधा बरी के पास पहुंचती है, जहां दोनों एक दूसरे के आगे अपना दिल हल्का करते हैं और इन्हें एहसास होता है कि वो दोनों ही अपनी अपनी जंग लड़ते हुए कितने अकेले थे और जैसा कि दोनों एक दूसरे को इतने टाइम से जानते हैं तो एक दूसरे के लिए अच्छे एलाई साबित हो सकते हैं। पर इससे पहले दोनों मजीद बात कर पाते गेट पे कोई आता है, जिस पर एनोला को छुपने का बोल के बरी गेट खोलता है। वहाँ सिसिली थी जो किसी मसले की वजह से बरी से मदद मांगने आई थी, पर बरी एनोला की वजह से उसकी सुने बगैर ही उसे वहाँ से भेज देता है। पर फिर एनोला को एहसास होता है कि सिसिली ही सारा है जो विलियम की लवर है। उसके साथ सारे सबूत जमा करके मैच फैक्ट्री का सच सामने लाने के लिए बरी से मदद लेना चाहते हैं, क्योंकि वो अच्छी पोजीशन पे है और इसीलिए उन्होंने बरी को बॉल पे इनवाइट किया था। इससे पहले इनोला सारा के पीछे जा पाती, बरी उसे रोक के अपने प्यार का इजहार करता है और एनोला मजीद खुद को रोकने के बजाय खुद को एक्सेप्ट कर लेती है कि उसे भी बरी से मोहब्बत है। इसके बाद दोनों साथ मिलके मैच फैक्ट्री सबूत ढूंढने जाते हैं, जहां बरी बाहर गेट पे नजर रखता है और एनोला अंदर पहुंचती है। वहां उसकी मुलाकात शर्लॉक से होती है, जो उसे बताता है कि उन दोनों का केस इंटरलिंक्ड है, इसीलिए दोनों को साथ काम करना चाहिए। जब दोनों इन्वेस्टिगेशन के लिए ऑफिस में पहुंचते हैं तो उन्हें वहां विलियम की डेड बॉडी मिलती है। तब तक बरी भी वहां पहुंच जाता है और पहले तो इन्हें लगता है कि ये सब करने वाला ट्रेजर ऑफिसर है, पर फिर इन्हें एहसास होता है कि किसी और ने ये सारा जाल बिछाया है ताकि ध्यान उसकी तरफ से हट सके। एनोला को मई से मिलने वाले सबूत को देख एहसास होता है कि सच का पता इन्हें उसी नाइट क्लब में मिलेगा जहां सारा काम करती है। वहां जाते वक्त रास्ते में एनोला और बरी एक दूसरे को ऑफिशियली एक्सेप्ट करते हुए किस करते हैं और वहां पहुंच के इन्हें मैच फैक्ट्री और ट्रेजर ऑफिसर के खिलाफ सारे सबूत मिल जाते हैं और सारा भी सामने आ जाती है। पर इससे पहले ये लोग विलन्स की असलियत सामने लाके विलियम और मासूम लड़कियों की मौत का बदला ले सकते, ग्रेल पुलिस वालों के साथ वहां पहुंच के इन पे हमला कर देता है। सब अलग अलग तरीकों से अपनी जान बचाने के लिए फाइट में लग जाते हैं। इसी फाइट में शर्लॉक को गोली लग जाती है, पर फिर भी वो हार नहीं मानता। ग्रेल एनोला के पीछे सबूत लेने जाता है और दोनों के बीच कमाल की लड़ाई होती नजर आती है। एक पॉइंट पे आके तो लगता है कि एनोला और उसकी टीम हारने लगी है, क्योंकि ग्रेल एनोला को बुरी तरह जख्मी कर देता है। पर फिर एनोला अपनी मॉम से मिले लेसन्स पे अमल करती ग्रेल का काम तमाम कर देती है। पर कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। ट्रेजर ऑफिसर शर्लॉक के बुलाने पर वहाँ पहुँचता है, जहाँ हम पे रिवील होता है कि ये सारे ड्रामे के पीछे और कोई नहीं बल्कि ट्रेजर ऑफिसर की मामूली सी असिस्टेंट है, जो मर्दों के बनाए इन रूल से तंग आके उन्हें सबक सिखाने के लिए करप्शन कर रही थी। उसे अरेस्ट करवा के मैच फैक्ट्री के खिलाफ सारे सबूत ट्रेजर ऑफिसर जलाता, इन सबको वापस अपनी अपनी लाइफ की तरफ जाने का बोलता वहां से निकल जाता है। पर सारा एनोला और बेस इस सब से खुश नहीं थी, इसलिए खुद हिम्मत करती मैच फैक्ट्री में जाके सब लड़कियों को उनकी असलियत बताती, अपना साथ देने के लिए मना के फैक्ट्री को हमेशा के लिए बंद करवा देती हैं। एनोला की हिम्मत देख उसकी मॉम उससे बहुत इम्प्रेस नजर आती है। वहीं उसका भाई उसे पार्टनरशिप ऑफर करता है, पर एनोला उसके शेडो में नहीं रहना चाहती थी, इसीलिए बस उससे उसका प्यार और ट्रस्ट मांगती है, जो शर्लॉक उसे खुशी खुशी दे देता है। जिसके बाद एनोला बरी के साथ डेट पे चली जाती है। इसी के साथ मूवी की यही हैप्पी एंडिंग हो जाती है। Thank you for watching.